Hello students, myself Aditya Kumar Pandey and I welcome you to my YouTube channel Study Steps. आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं Anita Desai द्वारा लिखी novel Cry the Peacock के बारे में। Anita Desai ट्वेंटियथ सेंचुरी की बहुत ही लोकप्रिय और संवेदनशील नॉवेलिस्ट, शॉर्ट स्टोरी राइटर हैं। ये बच्चों के मनोरंजन करने के लिए छोटी-छोटी कहानियाँ भी लिखा करती हैं। इन्हें इंडियन साइकोलॉजिकल नॉवेल शैली की जननी के रूप में जाना जाता है। यह novel third person narrative technique में लिखी गई है, जो स्ट्रीम ऑफ कॉन्शियसनेस से भरी है। यह novel Cry the Peacock 1963 में पब्लिश्ड हुआ, जो Indian women का दमन और उत्पीड़न इस नॉवेल का विषय है। इस नॉवेल का थीम वैवाहिक जीवन पर आधारित है, जो आपसी हस्बैंड वाइफ के बीच सही रिलेशनशिप नहीं रहता और दोनों के बीच एक दूसरे के प्रति समझ की कमी पर आधारित है। यह नॉवेल थ्री पार्ट्स में बांटा है। पहले पार्ट में आ, एक पेट डॉग जिसका नाम टोटो है, उसकी डेथ हो जाती है। वो पहले पार्ट में इसी पर यह स्टोरी चलता है। सेकेंड पार्ट में आ, Maya एक कैरेक्टर है जो इस नॉवेल की प्रोटागनिस्ट है, उसके मैरिड लाइफ के बारे में सेकेंड पार्ट में बताया गया है। और थर्ड पार्ट में Maya का कुछ एक्सपीरियंसेस है जो हम लोगों को बताती है। एक दूसरे जो हस्बैंड वाइफ के बीच जो सही रिलेशनशिप नहीं रहता है, उसके बीच में अगर हम बात करें, इन दोनों के बीच में हम बात करें तो आप जानते होंगे कि चाहे अरेंज मैरिज हो या लव मैरिज हो या कोई love in live in relationship में रह रहे हो, जब तक आपसी समझ ना हो एक दूसरे के प्रति, जब तक आप एक दूसरे को अच्छे तरह से जान समझ नहीं लेते, एक दूसरे को फीलिंग्स को शेयर नहीं कर पाते, एक दूसरे फीलिंग्स को समझ नहीं लेते, तब तक साथ रहना, साथ निभाना मुश्किल होता है और वो रिश्ता सही तरीके से नहीं चल पाता। इसी घटना पर आधारित इस नॉवेल में Maya नाम की एक लड़की की है। यह इस नॉवेल की प्रोटैगनिस्ट हैं। ऐसे तो और भी कई अन्य महिला कैरेक्टर शामिल हैं जो महिला के विभिन्न पहलुओं का प्रतिनिधित्व करता है।
Cry the Peacock novel में माया और उसके पति गौतम के बीच विवाह की उदासीनता को दर्शाता है। उसकी जो विवाह की विफलता विफलता है उसकी उदासीनता को दर्शाता है। माया और गौतम से आ, माया गौतम से शादी करती है जो माया से काफ़ी बड़ा है। इनके वैवाहिक जीवन का प्रारंभिक भाग कुछ आ, कुछ दिन तक सुखी होता है, सही तरीके से चलता है, लेकिन बाद में वे दोनों के स्वभाव में परिवर्तन आने लगता है। माया एक रूढ़िवादी ब्राह्मण फैमिली से बिलोंग करती है जो ज्योतिष विद्या पर विश्वास करती है। इसलिए किसी ज्योतिष द्वारा मृत्यु की भविष्यवाणी करते हुए माया अपनी शादी के विनाशकारी अंत के बारे में इस रहस्यमय भविष्यवाणी से पीड़ित है। उसे यह कहा जाता है कि या तो उसकी या उसके पति की शादी के चौथे वर्ष मृत्यु हो जाएगी। इसी चिंताओं से माया घिरी रहती है और यही स्टोरी में हम लोग देखेंगे। यहाँ Anita Desai एक अति संवेदनशील और सुसंस्कृत माया का चित्रण करती है और अपने फंसे हुए स्त्री मानस में बचपन से लेकर युवावस्था में उनकी असामयिक मृत्यु तक गहराई से चित्रण करती है। कारण है कि वह कई सामाजिक और मनोवैज्ञानिक स्थितियों का स्थितियों का शिकार है। उसकी सामाजिक स्थिति उनके जीवन को इस हद तक प्रभावित करती है कि वह कई घात वह कई ज्ञात और अज्ञात आंतरिक जो उसकी आघात हो रही है, जो उनकी इनर फीलिंग्स में जो जो चोट पड़ रही है, जो उसको दुख है, वो आसानी से इसका शिकार बन जाती है। मतलब ये ना चाहते हुए भी वो आ, किसी न किसी तरह से इन चीज़ों से, सामाजिक रीति रिवाजों से, सामाजिक परंपराओं से हमेशा वो शिकार होती जाती है। अगर हम बात करें कैरेक्टर्स के तो इसमें बहुत सारे फीमेल कैरेक्टर्स हैं। हम पहला कैरेक्टर्स बात करते हैं माया। माया का अर्थ है भ्रम। जैसा नाम है वैसा ही कैरेक्टर है।
इस नॉवेल के heroine हैं, प्रोटैगनिस्ट हैं, जो सेंसिटिव लड़की है। यह एक सहज और, और अस्थिर प्रकार की व्यक्ति, व्यक्तित्व से परिपूर्ण है। माया एक रूढ़िवादी ब्राह्मण परिवार से ताल्लुक़ रखती है और ज्योतिष विद्या पर भरोसा करती है। माया ने गौतम को एक टेरर कहा है, जिसके, जिसे उस पर आरोप लगाती है कि वह एक विश्वासघात करने वाला व्यक्ति है। गौतम जो एक प्रैक्टिकल सोच रखता है, प्रैक्टिकल सोच वाला व्यक्ति है, एक रेशनल वकील है, वह माया से बिल्कुल अपोजिट है। वह एक व्यवहारिक व्यक्ति है। माया को व्यापक समझ, अत्यधिक चेतना, रचनात्मक क्रिएटिविटी और संवेदनशील स्वभाव वाले प्रिय जीवन साथी की आवश्यकता होती है। लेकिन गौतम इन सब गुणों से, इन, इन सब गुणों का गौतम में अभाव है, क्योंकि गौतम जो है वो एकदम प्रैक्टिकली सोच रखता है, एकदम प्रैक्टिकल सोच रख करके वो अपने रियलिटी पर विश्वास करता है। गौतम ने माया को एक साइको, बच्चे जैसी हरकत करने वाली लड़की कहा है और माया के पिता को दोषी ठहराता है कि उसकी बेटी पूरी दुनिया को खिलौना समझती है और लाड़ प्यार से जो पली बड़ी है उसका वो घमंड करती है और वो सारा दोष उसके पिता, माया के पिता को गौतम देता है। लेकिन जब आपसी कभी मतभेद होते हैं, जब कभी ऐसे कहा सुनी हो जाती थी दोनों के बीच में, पति पत्नी गौतम और माया के बीच में, तो गौतम कभी कभार उर्दू के कुछ दोहे सुनाया करते थे, जिसे माया को सुनकर बहुत आनंद आता था। अर्जुन माया के भाई है, यह एक स्वतंत्र मिजाज का व्यक्ति है। वो फ्रीडम उसे चाहिए, वो एकदम अकेलापन रहना उसे अच्छा लगता है। वह सरल स्वभाव का एक व्यक्ति है, उसे भौतिक सुखों में किसी तरह का कोई दिलचस्पी नहीं है। वह भौतिक सुख में सुख की तलाश नहीं करता, बल्कि कर्म के सिद्धांत और आत्मनिर्भरता निर्भरता में विश्वास करता है।
जो रियलिटी है उस पर अर्जुन बात करता है। यह 22 वर्ष के उम्र में घर से, घर से चला जाता है। यह पारंपरिक जीवन शैली शैली के खिलाफ है। मतलब जो रूढ़िवादिता, जो उसके जो फैमिली थे वो इन सबसे परे है। उसे ये पा, इसे कोई रीति रिवाज, पुराने रीति रिवाज, जो जो संस्कृति है, जो पारंपरिक कोई एक जीवन शैली है, उसे उस, उसके प्रति वो ज़्यादा मतलब नहीं रखता। वह फिलहाल अभी इस नॉवेल में न्यूयॉर्क में एक कैनिंग फैक्ट्री में काम कर रहा है और निग्रो के पक्ष में, निग्रो के साथ खड़ा है। एल्बिनो नेक्स्ट कैरेक्टर है अल्बिनो, जो एक भविष्यकर्ता है। यह एक बार भविष्यवाणी करता है माया के प्रति कि माया की जब शादी होगी, जब इसके चार साल हो जाएंगे, तब इसके पति या दोनों में से किसी एक की मृत्यु हो जाएगी। नेक्स्ट कैरेक्टर है राय साहिब, माया के पिता हैं, जो एक रूढ़िवादी ब्राह्मण हैं, जो लखनऊ में प्रसिद्ध बैरिस्टर है। माया के अनुसार राय साहब एक सिल्वर ओक की तरह हैं और एक कोमलता का प्रतीक है और हमेशा उसके लिए अपने खुले प्यार की याद दिलाता है। नीला गौतम की बहन है, जो पतली गर्दन वाली एक ब्लैक श्वान की तरह लगती है। वह सारा दिन सोती है और रात भर काम करती है। वह अपने मैरिड लाइफ से दुखी है और वो अपने हस्बैंड से तलाक चाहती है। इसके लिए वह गौतम, गौतम से मिलती है, क्योंकि गौतम भी एक, एक वकील है और वो चाहती है कि उसका केस वो हैंडल करे, लेकिन गौतम उसके प्रपोज़ल को रिफ्यूज़ कर देता है। लीला या जो लैला है वो माया की फ्रेंड है, जो अपने पति की बीमारी से परेशान है, जिसे ट्यूबरक्लोसिस हो गया है। लैला गर्ल्स कॉलेज में पर्शियन लिटरेचर पढ़ा रही है।
पोम माया की एक दूसरी फ्रेंड्स है जो बहुत ही खुश मिजाज वाला, वाली एक लड़की है। वो हमेशा प्रसन्न रहती है। हरबंस सिंह गौतम्स के फ्रेंड हैं जो शोक शोकिया हस्तरेखा शास्त्री है। कॉलेज के समय में गौतम और हरबंस दोनों होटल मेट थे, दोनों एक ही रूम पार्टनर थे। जब भी कभी पार्टी हुआ करता है तो हरबंस सिंह अपने तो उस पार्टी में माया या और भी कुछ ऐसे कैरेक्टर वो उससे हाथ दिखवाते थे। उसका भविष्य हरबंस सिंह हाथ को देख करके ये बताता था कि उसके जो अपकमिंग जो फ्यूचर है वो क्या होने वाला है। मिस्टर एंड मिसेस लाल और भी एक कैरेक्टर है मिस्टर एंड मिसेस लाल जो इस नॉवेल में कोई पार्टी ऑर्गेनाइज करते हैं। तो वहाँ पर माया अपने वैवाहिक जीवन जो दुखी से वो व्यतीत कर रही है वहाँ भुलाने के लिए उनके पार्टी में जाया करती है। टोटो एक पेट डॉग है और यह आ, माया का एक पालतू कुत्ता है। अब हम समरी को लाइन बाय लाइन देखते हैं, समरी के बारे में हम बात करते हैं। देखते हैं कि किस तरह की वैवाहिक जीवन से माया जो इस नॉवेल की heroine है वो पीड़ित है। यह कहानी माया नाम की एक युवा लड़की की है जो बचपन की दुखद भविष्यवाणी से घिरी हुई है। यह नॉवेल तीन पार्ट में बांटा गया है। पहले पार्ट में टोटो की मृत्यु के बारे बारे में है। टोटो की मृत्यु हो जाती है। टोटो जो उसका कुत्ता है, माया की कुत्ता है, जिसे वो बहुत ज़्यादा प्यार करती है, वो उसकी मृत्यु हो जाती है और घर से बाहर वो घर से बाहर वो धूप में पड़ा हुआ रहता है। माया वहीं दरवाजे पर देख करके रोती भी लगती है। वो इतना ज़्यादा प्यार कर रही थी कि उसे लग रहा था कि अपना कोई बच्चा ही है। उस दुख को मिटाने के लिए गौतम गौतम पीडब्ल्यूडी से उनके कार्यकर्ताओं से कॉल करके बुलाते हैं और टोटो को पीडब्ल्यूडी के गाड़ी में ले जाने के लिए कहते हैं। उन लोग उनके जो कार्यकर्ता लोग हैं वे लोग आते हैं और फिर उसे वहाँ से लेकर के चले जा चले जाते हैं। इन सब दुखों से भी वो बहुत ज़्यादा पीड़ित रहती है। हम हमेशा उसे दुख होता रहता है कि हमारा जो टोटो है वो हमारे पास नहीं है, हमारे बीच नहीं है। यही सब दुख के कारण गौतम उसके लिए एक बिल्ली लेकर के आ, आता है जो ताकि जो माया है वो इस बिल्ली को देख करके टोटो को भूल जाए और इसे इससे अपना मन बहलाए और इससे प्यार करने लगे। सेकेंड पार्ट स्टार्ट होता है माया के मैरिड लाइफ के बारे में। माया बेहद सेंसिटिव शादीशुदा लड़की है और उनके पिता एक वकील हैं जिनका नाम राय साहब है। माया का भाई अर्जुन भी है जो स्वतंत्र रहना पसंद करता है। वह भौतिक चीज़ों के प्रति नहीं भागता। अर्जुन कर्म को सब कुछ मानता है, जैसा कर्म करेगा वैसा ही फल मिलेगा, ऐसे सिद्धांतों पर अर्जुन रहता है। माँ की मृत्यु के बाद बाप बेटी घर में ही रहते हैं और अर्जुन 22 साल की उम्र में घर से भाग जाता है, जो न्यूयॉर्क में एक कैनिंग फैक्ट्री में काम कर रहा है। जो वहाँ से लेटर लिखता है माया को कि मैं यहाँ पर कैनिंग फैक्ट्री में काम कर रहा हूँ। माया के प्यार पिता से काफ़ी मिलता था, क्योंकि माँ की मृत्यु के बाद घर घर से भाई के जाने के बाद माया और पिता ही दोनों घर में रहते थे और पिता का पूरा प्यार माया को मिलता था। उसकी सारी ख्वाहिशें पूरी की जाती हैं। माया को अपने पिता से मिले अत्यधिक प्यार ने उसे यह महसूस कराया कि कि दुनिया उसके लिए विशेष रूप से बनाई गई है और ये जो दुनिया है वह एक खिलौना है जो उसके पसंदीदा रंगों में रंगी हुई है और उसकी उसकी धुनों के अनुसार चलती है। मतलब जैसे वो चाह रही है, जे कि जैसे वो चाहती है, ठीक उसी तरह से इस प्रकृति के हर एक चीज़ें चलती हैं।
यह सब लाड़ प्यार जो माया को मिला, ठीक उसी तरह अपने पति से वो चाहती है। और हर लड़की चाहती है कि जैसे मेरे पिता हमें लाड़ प्यार से पाले हैं और मैं उस माहौल में ढली हूँ, तो चाहती है कि हमारा पति भी जो है, जो हो, वो भी क्या करे, पिता के जैसा ही प्यार करे। लेकिन माया का पति जो गौतम है, वह एक प्रैक्टिकल आदमी है। वो एक रैशनल लॉयर है जो एक बिजी पर्सन है। वो अपने काम में व्यस्त रहता है। वह माया की मांगों को पूरा नहीं कर पाता है। गौतम माया के बीच यही सब कारणों की वजह से दोनों में सही तरीके से मैरिड लाइफ नहीं बीतता है। और जब भी कुछ ऐसे चीज़ें होती है, जब गौतम को गुस्सा आता है तो माया के पिता पर उसे बिगाड़ने का आरोप लगाता है कि जो भी आज इसकी हरकतें हैं, इसकी जो बच्चे जैसी हरकतें हैं, वो उसके बाप का नतीजा है, बाप का प्यार है जो मिला है उसके नतीजा है। पर ऐसा नहीं कि इसके पिता के परिवेशों में परिवेश परिवेशों के कारण से माया बच्चों की तरह बिहेव करती है, बल्कि एक बार बचपन में एक अल्बिनो नाम का एक भविष्यकर्ता जो उसकी भविष्यवाणी की कि उसकी शादी के चार साल बाद दोनों में से किसी एक की मृत्यु हो जाएगी, और तब से लेकर उसके शब्द माया के कानों में ड्रम की तरह बजती रहती है और हमेशा इन्हीं चिंताओं में और इन्हीं चिंताओं को अपने दिमाग में दौड़ाती रहती है। और विश्वास करने का कारण यह भी था कि जो माया है वो रूढ़िवादी ब्राह्मण फैमिली से बिलोंग करती है, जो हर परंपराओं और संस्कृति को बनाए रखती है, उस पर विश्वास करती है और यहाँ तक कि उसे ज्योतिष विद्या पर भी पूरा विश्वास है। माया को हर पल अल्बिनो की बात सताती थी।
वह एक काली और बुरी छाया से ग्रस्त थी। वो जब भी कभी काली और बुरी छाया को देखती थी तो वो डर जाती थी। कारण था कि चार साल में मृत्यु हो जाएगी, या तो मेरे पति की या तो मेरी खुद की। और अब इसके शादी के चार वर्ष हो गए हैं। इसके शादी के माया और गौतम के बीच की जो शादी, जो शादी है, शादी की चार वर्ष हो गए हैं। और मौत के भय की चिंताओं में घिरी अकेली शांत अपने घर में बैठी रहती है। बेचारी माया अपनी मायूसी के साथ अपने कमरे में बंद रहती है। अपने पिता का प्यार भरा एहसास जब माया को होता है तब इस डिजास्टर शैडो का शिकार हो जाती है। वह उस भविष्यवाणी की चिंता करने लगती है जो अल्बिनो ने कही थी। उसके ध्यान में सारी गतिविधियाँ होने लगती है, क्योंकि उसका पति प्रेम और जीवन का तीव्र लालसा को पूरा करने में हमेशा विफल रहता है। अगर पति उसे उसका साथ देता, पति उसके साथ हमेशा उसकी भावनाओं को समझता, उसकी फीलिंग्स को समझता, उसकी इनर फीलिंग्स को समझता, तब कुछ ऐसी चीज़ें जो उनकी मेंटलिटी डिस्टर्ब जो हो रही थी माया की, वो हो सकता था कुछ पल के लिए सुधर जाए। पर पति के प्रेम और जीवन की जो जीवन में जो एक लालसा होती थी, जो एक चाह थी पति से, वो उसके पति के द्वारा नहीं मिल पा रहा था, जिस कारण माया एकांत खामोशी से घर में अकेली पड़ी रहती है। माया एक रोमांटिक मिजाज की लड़की है जो फूलों से बहुत प्यार करती है। उसका मानना है कि जो विश्व है वह एक खिलौना के समान है, क्योंकि उसके पिता ने उसे इतना ज़्यादा प्यार दिया है कि वह विश्व को अपने खिलौने के समान मानती है और विश्व में जो भी उन वस्तु की जो रंग हैं, जो पसंदीदा जो उनके रंग हैं, और उन्हीं रंगों से क्या है, यह प्रकृति पूरा तरह की पूरा तरह से सजा है।
दोनों हस्बैंड वाइफ में माया और गौतम के बीच प्यार नहीं बन पाता, एक दूसरे को समझ नहीं पाते, एक दूसरे के प्रति कोई अनुकूलता नहीं है। और ये सारी गतिविधियाँ एस्ट्रोलॉजर की कही बातें सत्य होती जा रही थी और इस आतंक से वह भयभीत होते जा रही थी और धीरे-धीरे कमज़ोर होती जा रही थी। इस भय को भुलाने के लिए आ, माया अपनी सहेली लैला और पोम की सहमति से दोनों मिस्टर एंड मिसेस लाल की पार्टी में रेस्टोरेंट में जाया करती है, ताकि कुछ वक्त के लिए अपने दिमाग से उस डिजास्टर शैडो से बच सके। लेकिन फिर भी इसे डर सताता रहता था। और माया गौतम की माँ और बहन के पास भी जाया करती थी, ताकि कुछ पल के लिए मैं गौतम की माँ पास चली जाऊँ या उसके बहन के पास चली जाऊँ तो कुछ राहत मिले, कुछ अपने दिमाग से ऐसी चीज़ें हमारे दिमाग में ना आए। लेकिन धीरे-धीरे इन लोगों से भी दूरियाँ होने लगती थी। ये लोग भी माया को छोड़ देते थे। इस तरह माया अकेले पड़ जाती है और इस भय से, इस भय के कारण से उसे बुरे-बुरे सपने आने लगते हैं। वे सपने में कभी कथकली डांस करते हुए एक राक्षस को देखती है। वह गहरी सोच में चली जाती है। उसके चेहरे में परेशानियाँ बढ़ने लगती है। वो इतना मेंटली डिस्टर्ब हो गई है कि उसको बाहर किसी मोर की रोने की आवाज़ें सुनाई देती है। और जो यह मौसम था, जो ये बरसात के मौसम में इसे और भी भयभीत कर रहा था, जो मोर की आवाज़ ये इसे सुनाई पड़ती है। और इसे यह सुनकर एहसास हुआ कि उसे कभी चैन से नहीं सोना, सोना चाहिए। और ये जो मोर की जो रोने की आवाज़ है उसे कभी अब और चैन से सोना, सोने नहीं देगा। और उसे यह भी इंडिकेट कर रहा है कि उसे अब सोना नहीं चाहिए। वो और उसकी धीरे-धीरे परेशानियाँ होने लगती है, मेंटली डिस्टर्ब होने लगती है, पागलों जैसा हरकत करने लगती है। उसके सर दर्द से फटा जा रहा था, वह पागल होती जा रही थी और उसे लग रहा था कि, कि उस, कि उसके ऊपर चूहे, सांप, छिपकली रेंग रहे हैं।
वह चिड़चिड़ापन महसूस कर रही थी। वह अपने अंधेरे घर को आ, आ, कब्र समझ रही थी। वो जिस रूम में थी उस रूम को जब अंधेरा था तो उस अंधेरे में क्या कर रही थी, उस अंधेरे को उस उस घर उस घर को वो कब्र समझने लगी थी। तभी उसके दिमाग में एक बातें आ जाती है कि जो भविष्यवाणी एस्ट्रोलॉजर ने कही थी कि या तो मेरे पति की या तो मेरा, या तो मेरे पति की या तो मेरी मृत्यु हो जाएगी। तो वो एक प्लान करती है कि जब मृत्यु दोनों में से किसी की होगी तो मेरा क्यों, मेरे पति की होनी चाहिए। तो वो डिसाइड करती है कि वो अपने पति को, अपने गौत अपने पति गौतम को जान से मार डालेगी। अब थर्ड पार्ट में माया अपने एक्सपीरियंसेस को शेयर करती है। यह प्लान बना ली है कि अपने पति गौतम को जान से मार देगी। गौतम अपने काम में मग्न था। तभी माया आती है और ठंडी हवा का आनंद लेने के लिए उसके साथ छत चलने को कहती है, क्योंकि माया एक रोमांटिक मूड वाली लड़की है, एक सेंसिटिव किस्म की लड़की है। गौतम इतने काम में, इतना ज़्यादा काम में वो व्यस्त था कि वो मान जाता है और बिना कुछ बातें सुने वो अपने काम की धुन में सोचते हुए रूम से निकल पड़ता है। जब रूम से दोनों निकलते हैं तब माया एक ब्रॉन्ज की बनी शिव की मूर्ति को देखती है और प्रेयर करती है कि हमारी रक्षा हो, हमें प्रोटेक्ट करें और बुराइयों से हमें बचाएं। सीढ़ियां पर चढ़ते हुए वह देखती है कि उसकी बिल्ली अचानक बड़े अलार्म की स्थिति में उनके पास से गुजर रही है। वे दोनों छत के छोर तक चले जाते हैं। जैसे ही गौतम थोड़ी उसके आगे बढ़ता है, माया उसको धक्का दे देती है। वह नीचे गिर जाता है और गौतम की मौत हो जाती है। इस तरह माया को मान लिया जाता है कि यह पूरी तरह पूरा पूरी तरह से पागल हो गई है। गौतम की माँ और उसकी बहन उसको अपने पिता राय साहेब के यहाँ राय साहेब के यहाँ छोड़ देते हैं, लेकिन कुछ दिन के बाद उसे वापस लेकर के आते हैं। और एक रात जब माया इस दुखद डिजास्टर शैडो से जब वो आ, सोच से गुजर रही थी तो वो एक रात उस बालकनी में सारी चीज़ें वो सोच रही थी कि उसके साथ क्या क्या इस चार सालों में बीता। उसी समय वो पागलों जैसा हरकत करने लगी, एक अजीब सी हरकत करने लगी। यह जानकर गौतम की माँ वहाँ आती है, वो दोनों में कुछ समय तक बातें होती है और वहीं से माया उस बालकनी से नीचे गिर जाती है और यही नॉवेल सस्पेंस में ख़त्म हो जाती है। अनीता दे, देसाई यहाँ पर रीडर्स पर छोड़ते हैं कि क्या माया की सच में मौत हो गई, ये खुद आत्महत्या की या गौतम की माँ द्वारा इसे धक्का दे दिया गया था। उम्मीद करता हूँ कि यह कहानी आपको समझ में आ गई होगी। नेक्स्ट वीडियो पाने के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। Thank you, have a nice day.